हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम बहुत ही आसान तरीके से चॉकलेट चिप्स से केक बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड डिलीशियस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो केक बनाने के लिए मैं यहाँ पे हाफ़ कटोरी रिफाइंड ऑयल ली हूँ। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल की जगह मेल्टेड बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो रिफाइंड ऑयल डाल देने के बाद अब हम इसमें हाफ़ कटोरी दही डाल देंगे और दही डाल देने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। तो ये देखिए, दही तेल में अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर छलनी डाल देंगे और छलनी में अब हम एक कटोरी मैदा डाल देंगे और मैदा डाल देने के बाद हम इसमें three fourth cup powdered sugar डाल देंगे और पाउडर्ड शुगर डाल देने के बाद हम इसमें वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल देंगे और बेकिंग पाउडर डाल देने के बाद अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल देंगे और बेकिंग सोडा डाल देने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से छान लेंगे जिससे कि कुछ भी लम्स ना हो। और उसके बाद अब हम नमक डाल देंगे चुटकी भर और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें दूध डाल देंगे। तो थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हमें इसका बैटर रेडी कर लेना है। तो हमें एक ही डायरेक्शन में बैटर रेडी करना है। तो हमें ना ही ज़्यादा मोटा बैटर रेडी करना है, ना ही ज़्यादा पतला बैटर रेडी करना है। एक धारा में नीचे गिरने वाली बैटर हमें रेडी कर लेना है और थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए ही हमें बैटर रेडी करना है, वरना बैटर में गुठलियाँ बन जाएगी। इसीलिए तो ये देखिए, बैटर हमारा रेडी हो चुका है, एक धारा में नीचे गिर रहा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हाफ़ कटोरी चॉकलेट चिप्स। तो आप अपने हिसाब से चॉकलेट चिप्स डाल सकते हैं। और चॉकलेट चिप्स डाल देने के बाद हम विस्क से इसे मिक्स नहीं करेंगे, वरना सारा चॉकलेट चिप्स हमारा टूट जाएगा। इसीलिए हम स्पून की हेल्प से इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, बैटर हमारा फाइनली रेडी हो चुका है और मैं कढ़ाई भी गर्म होने के लिए रख दी हूँ और मैं केक टिन भी रेडी कर चुकी हूँ। तो सबसे पहले हम तेल ग्रीस कर देंगे और तेल ग्रीस कर देने के बाद हम मैदा को स्प्लिट कर देंगे और जो एक्स्ट्रा मैदा हो उसे हम निकाल देंगे। आप चाहे तो बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, मैं इसी प्रोसेस से बना रही हूँ इसीलिए बटर पेपर का यूज़ नहीं की हूँ। और उसके बाद हम केक बैटर को डाल देंगे और बैटर डाल देने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से टैप करेंगे जिससे कि इसमें एक भी एयर बबल्स ना हो। और अच्छे तरीके से टैप कर देने के बाद अब हम ऊपर से भी थोड़ा सा चोको चिप्स डाल देंगे।
तो ये देखिए बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे बेक होने के लिए रख देंगे। तो बेक मैं एक घंटे के लिए कर रही हूँ। तो कढ़ाई गर्म हो चुका है। तो अब हम केक टिन को डाल देंगे इसके ऊपर और इसे ढक के एक घंटे के लिए बेक होने के लिए रख देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। बाकी कम या ज़्यादा टाइम आपका लग सकता है। तो ये देखिए एक घंटा हो चुका है। तो एक बार मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन आया है। एक बार मैं नाइफ़ से भी चेक कर लेती हूँ। ये देखिए बिल्कुल क्लीन है। तो अगर आपका क्लीन ना हो तो आप इसे और पाँच मिनट के लिए बेक करके फिर चेक कर सकते हैं। और केक को हम रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे और ठंडा हो जाने के बाद हम इसको डिमोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए केक हमारा बिल्कुल परफेक्टली बेक हुआ है एंड परफेक्टली निकल भी गया है। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी हमारा केक रेडी हुआ है। तो इसे हम कट कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा जालीदार हमारा केक रेडी हुआ है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी और जालीदार। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें इस क्रिसमस या न्यू ईयर पे। तो इस रेसिपी को आप क्रिसमस, न्यू ईयर, बर्थडे या किसी ओकेशन पे या कभी मीठा खाने का मन करे तो इस रेसिपी को बना के खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीक़ा से हमने ये केक रेडी किया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.